सुबह जब मैंने फ्रिज खोल कर देखा तो पुलाव वैसे का वैसे ही फ्रिज में रखा हुआ था। ये देखकर मेरे चेहरे से मुस्कुराहट निकल गई। वो यूनिवर्सिटी जा चुका था, उसका आखिरी सेमेस्टर था। उसामा भी अपने ऑफिस जा चुके थे। मैं घर के कामों में ही मसरूफ़ थी जब बाहर गेट की बेल बजी। मैं मेन गेट के पास आकर पूछने लगी कि कौन है, तो एक अनसुनी आवाज़ आई। कहने लगी, आपके पड़ोस से आई हूँ। जब से मुझे पता चला है कि उसामा भाई की शादी हो गई तो सोचा कि उनकी बीवी से मिलना जुलना चाहिए, आखिर पड़ोसियों का भी हक होता है। मैंने सोचा कि कह तो ठीक रही है। मैंने दरवाज़ा खोल दिया। काफ़ी अजीब किस्म की खातून थी। कद छोटा था और काफ़ी तेज़ तर्रार लग रही थी। हाथ में बिरयानी की प्लेट पकड़ी हुई थी, शायद मेरे लिए लाई थी। कहने लगी, मैंने बिरयानी बनाई थी, सोचा आपको दे दूं। मैंने उसके हाथ से प्लेट पकड़ी, वो अंदर आकर बैठ गई। पूरे घर में नजरें घुमा घुमा कर देख रही थी। कहने लगी, वो सर चढ़ा तो नहीं है यहाँ पर? मैंने कहा, कौन सर चढ़ा? कहने लगी, वो ही उमर का बच्चा। मैंने कहा, नहीं, वो यूनिवर्सिटी होता है। कहने लगी, बहुत बदतमीज़ लड़का है। फिर कहने लगी, ज़रा बच के रहना उससे, एक नंबर का लोफर और बदमाश है, जब देखो हर एक से बस लड़ता रहता है। उमर तो वैसे मुझे अच्छा नहीं लगता था, इसलिए उस खातून का उमर की बुराई करना मुझे यूं लगा जैसे उसने मेरे दिली जज्बात को लफ्ज़ दे दिए हों, क्योंकि उसकी बदतमीज़ी तो मैं देख ही चुकी थी। वो कहने लगी, मेरे देवर का दोस्त था ये, दोनों मिलकर मेरे घर आकर बैठे रहते थे। मेरी तो नाक में दम कर दिया था इन्होंने। मैंने तो अपने देवर को ऐसा मज़ा चखाया कि मत पूछो। मैंने कहा, अच्छा, वो कैसे? मुझे उस खातून की बात में काफ़ी दिलचस्पी सी हो रही थी। कहने लगी, पहले चाय पिलाओ फिर बताती हूँ। मैं किचन में चली गई, जल्दी से उसके लिए चाय बनाई, साथ में दो शामी कबाब भी तल दिए। बिस्किट घर में मौजूद थे, वो भी प्लेट में सजाकर मैंने प्लेट पकड़ी और उसके सामने रख दी। वो इसी में खुश हो गई, साथ साथ खा रही थी, साथ साथ मुझसे कह रही थी, मेरा देवर भी ऐसा ही था, शादी हुई तो सास ससुर की जिम्मेदारी मुझ पर थी, लेकिन अच्छा हुआ साल दो साल में ही दोनों मर गए। मैंने तो शुक्र किया कि चलो देवर ही है, उसका क्या है। लेकिन नहीं भाई, देवर तो बहुत अजीब था, अपने भाई को बड़ी पट्टियां पढ़ाता था मेरे खिलाफ, लेकिन पिछले दिनों रोता हुआ हॉस्टल गया है। मैंने भी नाक को चने चुबवा के रख दिए थे उसे। मेरे शौहर ने तो धक्के मार के भाई को घर से निकाला है। अब हॉस्टल में रहते हुए दिमाग दुरुस्त हो गया उसका।
खातून की बात सुनकर मैंने कहा, आखिर हुआ क्या था? इससे पहले कि वो मुझे कुछ बताती, बैरूनी दरवाजे की चाबी उमर के पास मौजूद होती थी। जैसे ही वो अंदर आया, लाउंज में उस औरत को बैठा देखा तो उसके माथे पर बल पड़ गए। उसने अपने कंधे से बैग उतारा और लाउंज में रखे डाइनिंग टेबल पर पटक के रख दिया। मुझसे कहने लगा, भाभी, मुझे ठंडा पानी पिलाइए। मेरा जी तो नहीं चाह रहा था, लेकिन बहरहाल मैं उठी और फ्रिज में से ठंडे पानी की बोतल और गिलास उसको थमा दिया। उसने गिलास एक तरफ रखा, बोतल को खोल कर मुंह लगा कर पानी पीने लगा। फिर वहीं लाउंज में बैठ गया। वो खातून जल्दी जल्दी चाय के घूंट भरने लगी। मैंने कहा, उमर तुम अभी आए हो, जाओ फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे लिए खाना गर्म कर देती हूँ। मैं चाहती थी कि वो कमरे में चला जाए ताकि मैं उस खातून से कुछ देर बात कर सकूं, लेकिन वो बैठा उसी औरत को घूर रहा था। कहने लगा, आप यहाँ क्यों आई हैं? वो औरत कहने लगी, लो पड़ोस है मेरा, क्या अब आना जाना भी तुम्हारी मर्जी से करूंगी? उस खातून ने बड़ा रूखा सा जवाब दिया था उसको। फिर उमर कहने लगा, उठे अभी, निकले मेरे घर से बाहर, दोबारा अगर मैंने आपको यहां देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये सुनकर मुझे हैरत हुई। मैं नहीं जानती थी वो इतना बदलिहाज होगा। वो खातून फौरन से खड़ी हो गई, कहने लगी, तुमसे मिलने नहीं आई। उमर कहने लगा, मुझे पता है आप क्या करने आई हैं, मेरी भाभी का दिमाग खराब करने आई हो और वो मैं आपको करने नहीं दूंगा। चलो चलो शाबाश, निकलो यहां से। ये कहते हुए उसने चुटकियां बजाईं और उसको उंगली के इशारे से घर से निकलने के लिए कहने लगा। मैंने कहा, उमर ये क्या बदतमीजी है? मेरा ये कहना था कि उसने मुझे घूर कर देखा। कहने लगा, एकदम चुप, खबरदार जो आपने एक लफ्ज भी कहा। फिर उस खातून को उंगली के इशारों से बाहर निकलने का कहने लगा। उसके साथ तो जो उसने बदतमीजी की सो की, लेकिन मेरा भी लिहाज नहीं किया। जब वो औरत घर से चली गई तो उमर ने दरवाज़ा जोर से बंद किया और अंदर आकर मुझे कहने लगा, आइंदा ये औरत मुझे घर पर नजर ना आए, दूर रहा करो उससे। मैंने कहा, तुम कौन होते हो इस बात का फैसला करने वाले कि मुझे किससे मिलना है और किससे नहीं मिलना? मुझे उसका यूं मुझ पर रोब जमाना अच्छा नहीं लग रहा था। मेरी बात सुनकर वो मेरे बिल्कुल मुकाबिल खड़ा होकर कहने लगा, मुझसे इख्तलाफ करेंगी, आपको अंदाज़ा नहीं है मैं क्या कर सकता हूँ। जिस सख्त लहजे में वो मुझसे कह रहा था, मैं चुप हो गई। घर में उस वक्त मेरे और उसके अलावा कोई नहीं था, इसलिए मैं उससे बहस करना ही नहीं चाहती थी। कुछ देर मुझे गुस्से से देखकर फिर कहने लगा, मैं फ्रेश होकर आता हूँ, खाना गरम करके टेबल पर रख दीजिएगा। वो मेरे साथ ऐसे बात करता था जैसे मैं उसकी भाभी नहीं, कोई मुलाजिमा हूँ। मैंने गुस्से से खाना गरम करके टेबल पर रख दिया।
मैं सोच चुकी थी कि उसामा के आते ही इसकी अच्छी खातिरदारी करवाऊंगी। मैं खाना टेबल पर रखकर अपने कमरे में चली गई। खाना खाने के बाद उसने बुलंद लहजे में आवाज़ लगाई। कहने लगा, भाभी मैं जा रहा हूँ। मैंने दिल ही दिल में कहा कि मेरी तरफ से भाड़ में जाओ। रात को जब उसामा आया तो मैं उठकर कमरे से बाहर आई तो उमर ऐसे बैठा था जैसे दिन में कुछ हुआ ही ना हो। बड़े आराम से बैठा अपने भाई से बातें कर रहा था। मैंने टेबल पर खाना रखा और उसामा के बराबर में बैठ गई। उसामा मेरे खाने की बहुत तारीफ़ कर रहे थे। कहने लगे, कसम से जब से तुमसे शादी हुई है घर घर लगने लगा है, वरना हम दोनों भाई तो न जाने क्या ऊट पटांग बनाकर खाते रहते थे, वरना ज़्यादातर तो बाजार का ही खाना खाना पड़ता था। मैंने आंखों में नमी लाकर उसामा की तरफ देखा। मैंने कहा, हाँ, आपको एक मुलाजिमा की तो ज़रूरत थी जो मेरी शक्ल में आपको मिल गई। मेरी इस बात पर उसामा के चेहरे से मुस्कुराहट उड़ गई। कहने लगे, कंदील ये क्या बात कर रही हो तुम? मैंने कहा, सच तो कह रही हूँ। मुझे बताएं आपके मेरी इस घर में क्या अहमियत है, क्या हैसियत है मेरी? मुझे उमर घूर घूर कर देखने लगा। उसामा कहने लगे, तुम अच्छी तरह जानती हो तुम्हारी क्या हैसियत है। मैंने आहें भरनी शुरू की, दुपट्टे से अपनी आंखों से आंसू साफ किए। मैंने कहा, आपका भाई मुझे ऐसे समझता है जैसे मुलाजिमा, ऐसे बात करता है जैसे मैं इसकी भाभी नहीं बल्कि नौकरानी हूँ। मेरी बात सुनकर उसामा ने घूरती हुई नजरें उमर पर डाली। कहने लगा, मैंने इनके साथ क्या बदतमीजी की है? भाई आपको पता है आज कौन आया था, घर पे कौन आया था? फरीहा भाभी आई थी। आप जानते हैं वो कैसी खातून है, क्या सलूक था मेरे साथ उनका, कैसे कैसे इल्ज़ाम लगा के घर से निकाला था। अब इनका दिमाग ख़राब करने आई थी, इसलिए मैंने उसे घर से निकाल दिया। बस इन्हें भी समझाना चाहा था कि ये दोबारा खातून घर पर ना आए, लेकिन उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। ये सुनकर उसामा मुझसे कहने लगे, कंदील वो औरत ठीक नहीं है, अपने घर से ज़्यादा उसे दूसरों के घर में दिलचस्पी है, हर वक्त मोहल्ले के घरों में घुसी रहती है। अगर उमर ने ऐसा किया है तो ठीक किया है। उसामा की बात सुनकर मुझे चुप होना पड़ा। मैं समझ गई थी कि यकीनन वो औरत उमर के बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर जानती है, तभी उमर चाहता है कि वो घर पर ना आए। और उसामा की तो वैसे भी आदत थी, जो बात उमर कहता उसामा उसे सच मान लेते थे। आज दोपहर से ही आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे। मुझे शुरू से ही बरसात का मौसम बेतहाशा पसंद था। दोपहर होते ही बारिश शुरू हो गई। पहले तो मैंने बारिश में खूब नहाया। मुझे ख्याल आया कि अभी कुछ देर बाद उमर आने वाला है। मैंने सोचा कि मैं उसे उसकी बदतमीज़ी का मज़ा चखा कर रहूँगी। मैंने दरवाजे की अंदर से Kundi लगा दी, क्योंकि लॉक की चाबी उसके पास होती थी, लेकिन अगर Kundi अंदर से लगी हो तो लॉक नहीं खुल सकता था। तेज़ तूफानी बारिश में भीगेगा तो अकल ठिकाने आ जाएगी।
ये सोचकर मैं अंदर आ गई। अपने कपड़े तब्दील किए और कमरा बंद करके लेट गई। कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक होने लगी। फिर वो डोर बेल बजाने लगा, लेकिन मैंने अपने कान लपेट कर आंखें बंद कर ली। मेरे मोबाइल की भी बेल बज रही थी। उमर का नंबर सामने जगमगा रहा था। बाहर का दरवाज़ा बज रहा था। हमारे मेन गेट पर करंट वायरिंग करवाई गई थी, ताकि कोई भी चोर या मशकूक शख्स अंदर की जानिब फलांग ना सके। ऐसा ही हाल दीवारों पर भी था। उसका स्विच भी मैंने ऑन कर दिया। ऊपर से बारिश, इसीलिए उमर दीवार या दरवाज़ा फलांगने की कोशिश नहीं कर सकता था। अगर करता तो उसे करंट लगता। उसका स्विच हम लोग अक्सर रात के टाइम ऑन करते थे, ताकि रात के वक्त कोई दीवार ना फलांग सके। लेकिन शादी के बाद उसामा ने मुझे कहा था कि जब दोपहर को अकेली होती हो तो उस ग्रिल के स्विच को ऑन कर दिया करो। इसलिए मैं बिल्कुल मुतमईन होकर लेट गई। दरवाज़ा बहुत ज़ोर ज़ोर से बज रहा था, लेकिन मैंने यूं जाहिर किया जैसे मैं सो रही हूँ। उसामा का भी फ़ोन आने लगा। शायद उमर ने उसामा से कहा था कि मुझे कॉल करें। बहरहाल मैं जानती थी कि अगर उसामा ऑफिस से वापस आएंगे तो एक घंटा तो ज़रूर लग जाएगा। अच्छा है बारिश में भीग के ख्वार होगा तो सोच के मेरे साथ बदतमीज़ी करेगा। मैं अपने रवैये पर बिल्कुल भी नादिम ना थी। एक घंटा लगा था उसामा को ऑफिस से वापस आने में। जब उसामा की गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ मैंने सुनी तो मैं उठकर आ गई और कमरे से बाहर आकर मेन गेट खोल दिया। गाड़ी उसामा के पास थी, उमर के पास सिर्फ उसकी बाइक थी। वो पूरे का पूरा भीगा हुआ था। सर्दियों की बारिश थी, सर्दी की शिद्दत भी बढ़ चुकी थी। मुझे खून ख्वार आंखों से देख रहा था। उसामा भी आ गया। बारिश अभी भी तेज़ हो रही थी। मैं दरवाज़ा खोल कर फौरन से अंदर लाउंज की तरफ भागी। जैसे ही मैं अंदर आई, उसामा कहने लगे, तुमने दरवाज़ा क्यों नहीं खोला? पिछले डेढ़ घंटे से उमर दरवाज़ा खटखटा रहा है। इतनी तेज़ बारिश में डेढ़ घंटे से बाहर खड़ा हुआ है। मैंने कहा, मुझे नहीं पता, असल में मेरी आंख लग गई थी, मुझे पता ही नहीं चला उमर कब आया। उमर ने फ़ोन भी किया था तुम्हें। मैंने कहा, पता नहीं, शायद मैंने साइलेंट पर लगा कर रख दिया था। मैंने झूठ बोला था। उमर कहने लगा, भाई भाभी झूठ बोल रही हैं, इन्होंने जानबूझकर दरवाज़ा नहीं खोला, पता नहीं क्या मसला है इनको मुझसे। उसामा कहने लगे, वो ऐसा क्यों करेगी? हर वक्त कंदील के बारे में बदगुमान मत हुआ करो। जाओ जाकर कपड़े बदलो, तुम्हें ठंड लग गई तो मुसीबत हो जाएगी। वो कमरे में चला गया। उसामा बहुत परेशान थे।
रात तक उमर को ठंड लग चुकी थी और एक नई मुसीबत आन पड़ी। उसामा कहने लगे कि उसके लिए यखनी बनाओ। वो उसे डॉक्टर के पास लेकर गए, दवाई भी ला कर दी। उमर के लिए उसामा इस कदर परेशान हो जाते थे कि उन्हें कुछ और भी दिखाई नहीं देता था। पूरी रात उन्होंने उमर की खिदमतदारी में गुजारी थी। मैंने तो कभी किसी भाई को भाई से इतनी मोहब्बत करते हुए नहीं देखा था। मैं सोचती थी कि उससे कितनी मोहब्बत करते हैं वो, और वो वो न जाने कौन सी चालें चलता रहता है। और फिर वो जान चुका था कि मैंने उसके साथ जो किया है वो जानबूझकर किया है। चंद रोज़ बाद मैं किचन में काम कर रही थी, जब एक दरमियाने साइज़ का कुत्ता मेरे किचन में आ गया। मैं हैरान थी कि कुत्ता घर में आया तो आया कहाँ से? घर का दरवाज़ा तो बंद था और इसलिए कोई भी कुत्ता घर में दाखिल नहीं हो सकता था। कुत्ते को देखकर मैं चिल्लाने लगी, लेकिन घर में कोई होता तो मेरी चीखो पुकार सुनता। किचन में दूसरी कोई खिड़की भी ना थी जहाँ से मैं बाहर निकल जाऊँ, और वो कुत्ता किचन के दरवाजे पर खड़ा दुम हिलाकर मुझे घूरता जा रहा था और मुझे लग रहा था कि अब मेरी जान निकली कि तब निकली। जैसे जैसे वो कुत्ता किचन में अपने कदम आगे बढ़ाता, मैं चिल्लाने लगी, बचाओ बचाओ, शोर मचाने लगी। थोड़ी देर बाद शायद मोहल्ले वाले मेरी आवाज़ सुन चुके थे। वो दरवाज़ा बजा रहे थे, लेकिन कुत्ता किचन से हटता तो मैं बाहर निकलती। वो तो मेरे करीब बस चंद कदम के फासले पर था। जब मुझे कुछ ना सूझी तो मैं शेल्फ पर चढ़कर खड़ी हो गई और खड़ी होकर रोने लगी कि कोई मुझे बचाओ। लेकिन वायरिंग ऑन थी, कोई दीवार नहीं फलांग सकता था। बाहर से ही मुझे मोहल्ले वालों की आवाज़ें आ रही थी, कंदील दरवाज़ा खोलो, क्यों चिल्ला रही हो, क्या हुआ है? लेकिन मैं क्या कहती, वो कुत्ता भौंके जा रहा था। अचानक से ही शायद बाहर का दरवाज़ा किसी ने खोला था। सामने मोहल्ले के चंद मर्द और औरतें मौजूद थीं और उनके साथ उसामा भी थे। शायद उनको पड़ोसियों ने फ़ोन करके बुलाया था। उमर के आने का भी यही वक्त था। कुत्ते को देखकर सबसे पहले तो उसामा ने उसे बाहर निकाला और मेरी ये हालत थी कि मैं थर थर कांप रही थी। उसामा मेरे पास आए, मेरा हाथ पकड़कर मुझे शेल्फ से नीचे उतारा। मैं उनके साथ लगकर रोने लगी। फरिया कहने लगी, ठीक है, बुरा मत मनाना, लेकिन उसामा भाई तुम्हारा भाई बड़ा तेज तर्रार है। मैं जानती हूँ कि मेरी बात का तो कोई भी भरोसा करेगा नहीं, लेकिन अल्लाह पाक की कसम, मैं अपनी गैलरी में खड़ी हुई थी जब मैंने अपनी इन दो गुनाहगार आंखों से उमर को दीवार से इस कुत्ते को अंदर की जानिब फेंकते हुए देखा था। अब खुद बताओ, तुम्हारे घर में क्या कोई परिंदा भी पर मार सकता है? ये इतना बड़ा कुत्ता घर कैसे आ सकता है? ये सुनकर मुझे उमर पर इतना गुस्सा आने लगा, मेरा जी चाहा मैं उसका कत्ल कर दूं। मैंने कहा, उसामा देख लिया अपने भाई का काम, उमर उसी वक्त घर आया था। सब उमर को देखने लगे। उमर कहने लगा, क्या हुआ है यहाँ पर? क्या कुछ हुआ है? उसके पास आकर फरीहा कहने लगी, ज़्यादा नन्हे मुन्ने काके मत बनो। जो हरकत की थी ना, वो मैंने अपनी इन गुनाहगार आंखों से देखी है। वो कहने लगा, क्या मतलब है? क्या किया है मैंने? फरीहा कहने लगी, तुमने कुत्ते को अपने घर के अंदर फेंका था। वो कहने लगा, मैं ऐसा क्यों करूँगा? फरीहा कहने लगी, पता नहीं, लेकिन मैं जानती हूँ तुम दोनों दोस्तों को। पहले जब ये हरकतें करते थे मुझे घर से निकलवाने के लिए, और अब यही तौर तरीके तुम आजमा रहे हो। एक तो तुम लोगों को पहले भाइयों की शादी का बड़ा शौक होता है, लेकिन भाभियों की सूरत में तुम लोगों को मुलाजिमा चाहिए होती है, और अगर वो कुछ कहे तो तुम लोग उनके खिलाफ इस तरह की तरकीबें बनाते हो। मैं तुम लोगों के हथकंडों से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। उसामा उसके पास गए, कहने लगे, ये सब तुमने किया है उमर। उमर को एक दो लोगों ने शायद देखा भी था, इसलिए उन्होंने भी गवाही दे दी। एक ज़ोरदार थप्पड़ था जो उसामा ने उमर के मुंह पर मारा था। कहने लगे, मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम ऐसी गिरी हुई हरकत करोगे। उसामा ने बाकी पड़ोसियों को बोला कि आप लोग जा सकते हैं, ये हमारे घर का मामला है। सब लोग जा चुके थे, लेकिन मैं रोने लगी। मैंने कहा, उसामा मुझे इस घर में नहीं रहना, या तो मैं इस घर में रहूंगी या फिर ये, पता नहीं आगे ये मेरे साथ क्या करेगा। अगर वो कुत्ता मुझे काट लेता तो मैं मर जाती, तो आपका क्या जाना था? आपको तो भाई से इतनी मोहब्बत है कि इसका इसे खून भी माफ कर देते आप। मैं यहाँ नहीं रह सकती। उसामा कहने लगे, उमर मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम ऐसा घटिया काम कर सकते हो। वो कहने लगा, भाई ये जो आपके सामने इतनी शरीफ बनी हुई है ना, ये इतनी शरीफ है नहीं। उस दिन इसने मुझे जानबूझकर बारिश में भिगोया था। मैंने कहा, हाँ किया था मैंने ये सब, क्योंकि तुम इतने बदतमीज किस्म के इंसान हो। जल्दबाजी में मैं भी एतराफ़ कर चुकी थी। उसामा कभी मुझे हैरत से देख रहे थे, कभी उमर को। वो कहने लगा, सुन लिया भाई आपने, ये लड़की वही कुछ कर रही है जो फरीहा ने अपने देवर के साथ किया था। लेकिन ये इस गलत फहमी का शिकार ना रहे कि मैं जब्बार की तरह मैदान छोड़कर भाग जाऊंगा। मैं क्या पागल हूं जो अपना घर छोड़ने लगा, अपने भाई को छोड़ने लगा? अगर ये मेरे साथ इस तरह का रवैया करेगी तो मैं इसे जवाब ज़रूर दूंगा, चुप नहीं रहूंगा, ना ही इनकी बदतमीजियों पर जब्बार की तरह जुबान बंद रखूंगा। मैंने कहा, उसामा आप मुझे मेरे घर छोड़ें, मैं यहाँ नहीं रह सकती। वो कहने लगा, मेरा भाई क्यों छोड़कर आए तुम्हें? चलो शाबाश, निकलो यहाँ से बाहर और खुद जाओ। उसामा बिल्कुल चुप था, ना उन्होंने मुझे रोका ना उमर से कुछ कहा। मैं रोते हुए अपने कमरे में गई, अपने बैग में कपड़े डालने लगी, चादर ओढ़ी और जाने लगी। उसामा कहने लगे, कंदील अगर तुम यहाँ से गई तो मैं तुम्हें दो दिन के अंदर तलाक भिजवा दूंगा। मेरे तो जैसे कदम जम गए। फिर उमर से कहने लगे, तुम ये मत समझना कि मैं कंदील को तलाक दूंगा तो खुद मैं यहाँ पर रहूंगा। अब तुम दोनों अपनी मनमानी करने से बाज नहीं आओगे और हर दिन यहाँ पर एक जंग का माहौल पैदा करोगे, एक दूसरे से जाहिलों की तरह लड़ोगे, तो फिर मैं यही करूँगा, कंदील को तलाक दे दूंगा और ख़ुद मैं यहाँ से चला जाऊंगा। तुम मेरी शक्ल भी नहीं देख पाओगे। उमर, तुम दोनों मेरे लिए अहमियत रखते हो, ना मैं तुम्हें छोड़ सकता हूँ ना अपनी बीवी को छोड़ सकता हूँ। उसामा कहने लगे, फैसला तुम दोनों के हाथ में है और तुम दोनों में से कोई एक भी यहाँ से गया तो दूसरा भी मेरी शक्ल नहीं देखेगा। ये कहकर उसामा ने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं रोने लगी, रोते रोते सोफे पर जाकर बैठ गई। इस बार उमर भी चुप था। कुछ देर वो कभी बंद दरवाजे को देखता रहा, कभी मुझे रोते हुए देखता रहा, फिर सोफे पर कुछ फासला रखकर बैठ गया। मेरी बात सुने। मैंने कहा, शट अप, मुझे नहीं करनी तुमसे बात। बहुत बदतमीज़ हो तुम। तुम्हें अंदाज़ा है तुमने क्या हरकत की है आज? अगर कुत्ते के खौफ से मैं मर जाती तो, या वो मुझे काट लेता फिर? कहने लगा, वो कुत्ता काटता नहीं था, मैं जानता था वो आपको कुछ नहीं कहेगा, सिर्फ भौंकेगा या डराएगा। आपने भी तो अच्छा नहीं किया था उस दिन मेरे साथ। मैंने कहा, तुम बस बदला ले सकते हो, तुम्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरा घर बर्बाद हो रहा है। कहने लगा, आप भी तो मुझे घर से निकलवाना चाहती हैं, आप भी तो फरीहा से हंस हंस कर बातें कर रही थी उस दिन। वो अच्छी औरत नहीं थी और अभी तक आपने भी मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं किया है। उस दिन मैं बारिश में मज़ीद भीगता तो मैं मर सकता था, क्योंकि मुझे अस्थमा का मर्ज़ है। सर्दियों की बारिश में भीगने से अगर मुझे नमूनिया हो जाता तो मैं भी मर सकता था। लेकिन आपको क्या फ़र्क पड़ता है, आप तो शायद चाहती ही यही थी। मैं नहीं जानती थी कि उसे ऐसा कोई मर्ज़ लाहक है। अलबत्ता पिछले दिनों वो बहुत बीमार था। मैंने कहा, मैं ये नहीं जानती थी। कहने लगा, आपने खैरियत भी नहीं पूछी थी। सच पूछें तो मैं आपको बहन ही समझकर यहाँ लाया था। मैं चाहता था कि उसामा भाई की जो भी बीवी आए वो कम अज़ कम मेरे साथ फरीहा जैसा सलूक ना करे। जो मोहब्बत मुझे उसामा भाई देते हैं उतनी ही मोहब्बत मेरी भाभी भी मुझे दे। लेकिन ये शायद मेरी गलती थी। मैं भूल गया था कि भाभी कभी भी बहन नहीं बन सकती। ठीक ही कहता था मेरा दोस्त जब्बार कि भाभी हमेशा भाभी रहती है, कभी बहन की तरह नहीं सोचती, ना ही समझती है। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगा, अच्छा मेरी बात सुने, देखें भाई बहुत गुस्से में है और उनका गुस्सा एकदम से जाएगा भी नहीं, इसलिए ऐसा करते हैं कि सुलह कर लेते हैं। आपने उस दिन मुझे बारिश में भिगो दिया था, मैंने आपको कुत्ते से डरा दिया, हिसाब बराबर हो गया। आइंदा आप मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं कीजिएगा, ना मैं आपके साथ करूँगा।
मैंने कहा, आइंदा तुम मेरे साथ रोब जमा कर बात भी नहीं करोगे। तुम उम्र में भी मुझसे छोटे हो और रिश्ते में भी। उसने गहरी ठंडी सांस भरी। कहने लगा, ठीक है, नहीं करता। सारा रोब आप मुझ पर जमा लेना, मेरे कान पकड़कर खींच लेना। प्लीज़, इस वक्त हम दोनों को भाई से माफ़ी मांगनी चाहिए, वरना वाकई गुस्से में कुछ गलती कर बैठेंगे वो। ये तो हम दोनों अच्छी तरह जान चुके हैं कि भाई हम दोनों के बगैर नहीं रह सकते। मैंने उसकी बात से इत्तफाक किया। हम दोनों ने उसामा से माफ़ी मांग ली और कहा कि हम दोबारा नहीं लड़ेंगे। कुछ देर तो गुस्से से मुंह बनाए वो हमें देखते रहे, फिर हमसे वादा लिया और वाकई उमर इतना बुरा नहीं था जितना मैं उसे समझती थी। बस शायद हमारे इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के मुशाहिदे और बातों की वजह से मुझे ये लगता था कि उमर आवारा है, बदतमीज़ है, उससे बचना चाहिए। मेरे दिमाग में अपनी बड़ी बूढ़ियों की बातें थीं। उसे मैंने देखा ही देवर की नज़र से था। अगर भाई की नज़र से देखती तो शायद गलत फहमियाँ पैदा ही ना होती। उसने भी मुझे भाभी की नज़र से देखा था, वो मुझे फरीहा समझता रहा। बहरहाल हमारी गलत फहमियाँ दूर हो गई थीं। तो अब हम लोग घंटों बातें करते रहते। हमेशा वो एक लिहाज और तमीज़ में ही मेरे साथ बात करता था। मैं किचन में काम कर रही होती तो वो किचन में आ जाता, मुझे अपनी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स के किस्से सुनाने लगता, अपनी शरारतों के बारे में बताने लगता। फिर कुछ वक्त आगे बढ़ा तो मेरी वालिदा की तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी। उन्हीं दिनों मैं उम्मीद से भी थी। कुछ दिन मैं अपनी वालिदा के पास रहने आ गई। एक रात उनकी तबीयत बहुत ख़राब हुई और वो मुझे हमेशा के लिए छोड़ कर चली गई। उस वक्त उसामा और उमर ने मेरा बहुत ख्याल रखा। मैं जानती थी कि मेरी वालिदा को कौन सा मर्ज़ था, लेकिन फिर भी मुझे अपनी वालिदा के जाने का बहुत दुख था। चंद दिन तो उसामा ऑफिस भी नहीं गए, मेरे पास बैठे मुझे दिलासा देते रहे। उनके कंधे पर सर रख कर मैं आंसू बहाती रही। वो बस यही कहते रहे कि देखो ना, अगर अल्लाह एक दुख देते हैं तो एक खुशी भी तो देते हैं। चंद माह बाद तुम्हारे घर एक नया मेहमान आ जाएगा। फिर कहने लगे कि उमर की भी नौकरी लग जाएगी तो हम उसकी जल्दी से शादी कर देंगे, घर में रौनक लग जाएगी। दिन के वक्त उमर मुझसे बातें करता रहता, कहता कि मैं आपका दुख समझ सकता हूँ, क्योंकि मैंने भी बहुत कम उम्री में अपने वालिदैन को खोया था। बहुत रोता था मैं। आपको पता है भाभी, उस वक्त सिर्फ उसामा भाई मुझे संभालते थे। मुझे तो ऐसा लगता है कि मेरा बाप मेरा बड़ा भाई ही है। वो मुझे बहुत समझाता था। कुछ माह बाद अल्लाह ने मुझे बेटे से नवाजा। मैं अपना गम भूल बैठी।
फिर वक्त कुछ और आगे बढ़ा। मेरा बेटा एक साल का हुआ, लेकिन वो हम दोनों मियाँ बीवी से ज़्यादा अपने चचा का आदी हो चुका था और उमर को तो जैसे कोई खिलौना मिल गया था। मेरे बेटे ने ना तो सबसे पहले अम्मा कहना सीखा था, ना बाबा, चाचा कहना सीखा था। उस दिन उमर की खुशी काबिले दीद थी। मुझे चिढ़ाते हुए कहने लगा, देख लिया आपने, ये मेरा भतीजा है, इसलिए सबसे पहले मेरा नाम सीखा है। आप दोनों को तो इसने लिफ्ट तक नहीं करवाई। उन्हीं दिनों मैंने उमर के लिए लड़की देखना भी शुरू कर दी थी। एक बार मैंने उससे पूछा कि तुम अपनी पसंद मुझे बता दो, ताकि मुझे भी लड़की देखने में आसानी पैदा हो जाए, क्योंकि जो भी तस्वीरें मैं उसे दिखाती वो उनमें नुक्स निकालने लगता। मेरे इस सवाल पर वो कुछ देर मुझे देखता रहा, फिर मेरा हाथ पकड़कर मुझे आईने के सामने लेकर गया। ऐसी लड़की चाहिए, ये कहकर कमरे से बाहर चला गया। मैं उसकी बात समझ ही नहीं पाई। मैं कमरे से बाहर आई। मैंने कहा, उमर मेरे साथ बदतमीज़ी ना करो। कहने लगा, सच तो कह रहा हूँ, मुझे बस आप बहुत अच्छी लगती हैं, आप अपनी जैसी कोई भी लड़की ढूंढ लें तो मैं शादी कर लूँगा। उसने सारी बात मुझ पर डाल दी। अभी हम बातें कर ही रहे थे जब उमर के मोबाइल पर कॉल आई, जिसे सुनकर उमर परेशान हो गया। कहने लगा, मैं बस अभी आ रहा हूँ। मैंने कहा, कहाँ जा रहे हो तुम? कहने लगा, भाभी उसामा भाई के ऑफिस में आग लग गई है, पूरी बिल्डिंग में आग लग गई है। ये कहकर वो फौरन से घर से बाहर भाग गया। मेरी तो जान ही निकल गई। मैं बार बार उसामा के नंबर पर कॉल करने लगी, लेकिन कोई जवाब नहीं आ रहा था। फ़ोन की मुसलसल बेल बजे जा रही थी। पता नहीं वो फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे। मेरा दिल बेचैन हुए जा रहा था। मैं उमर के नंबर पर कॉल करने लगी, लेकिन वो भी फ़ोन नहीं उठा रहा था। एक घंटा मेरा बड़ी परेशानी में गुजरा और उसके बाद जो खबर मुझे मिली उसने मेरी ज़िंदगी को बेरंग सा करके रख दिया। मुझ पर कयामत टूट पड़ी। एक एम्बुलेंस मेरे घर के बाहर आई। उसामा उस हादसे का शिकार हो चुके थे। उमर को रोता हुआ देखकर मेरी आधी जान वहीं निकल गई थी। मैं भागती हुई एम्बुलेंस के पास आई थी, लेकिन जब एम्बुलेंस से बाहर निकलते हुए वजूद को देखा तो वहीं गश खाकर गिर पड़ी।